हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि SIDBI के द्वारा, SIDBI गवर्नमेंट की एक अंडरटेकिंग है, setup by an act of parliament. इसके थ्रू काफ़ी अच्छी loan schemes, direct loan schemes provide की जा रही हैं सभी तरह के बिजनेसमैन को, स्मॉल्स को, बिग्स को, MSMEs कैटेगरी को, ट्रेडर्स को, सर्विस प्रोवाइडर को, मैन्युफैक्चरिंग जो भी इंडस्ट्रीज़ हैं, इसमें सभी तरह के लोन्स कवर्ड हैं। इसके डिटेल्स जो भी प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं उसके बारे में हमने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। उसी वीडियो में मैंने आपको रेफरेंस दिया था कि अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम किस तरह से बिना किसी की हेल्प के या बिना किसी ब्रोकर के, के पास जाए हुए हम खुद से online गूगल की हेल्प से किस तरह से हम SIDBI के पास अपनी online application सबमिट कर सकते हैं, उसका क्या प्रोसेस होता है। तो आज की वीडियो हम इसी के बेस पे है। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अगर पसंद आती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल में टाइप करना है SIDBI LOAN ONLINE अप्लाई। उसके बाद आपको ये जो सबसे पहला फर्स्ट ऑप्शन आएगा, ये देखिए H T T P S slash online application dot SIDBI dot in, इस पर आपको क्लिक करना है, online application SIDBI। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास एक नया विंडो यहाँ पे इस तरह से ओपन होगा। तो आप इस विंडो में देख सकते हैं ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है। याद रखिए किसी भी फेक वेबसाइट पे अपनी डिटेल सबमिट ना करें, किसी भी तरह से आपको लॉस हो सकता है, तो ध्यान रहे आपको गवर्नमेंट की online वेबसाइट पे ही क्लिक करना है। अपनी वीडियो के लिंक में मैं आपको कंप्लीट डिस्क्रिप्शन दूंगा, इस वेबसाइट का लिंक भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा। फिर उसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस करना है यहाँ पे registration. तो देखिए यहाँ पे registration के लिए एक फॉर्म ओपन हुआ है, ये रियल टाइम बेस्ड फॉर्म है। इसमें आपको अपने एंटरप्राइज का नाम डालना है, फ़ोन नंबर डालना है, उसके बाद आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना है, अपनी ईमेल आईडी डालनी है। ध्यान रखिएगा फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी आपको एक्टिव ही डालने हैं, जिससे कि ये online डाटा का प्रोसेस होगा, वेरिफिकेशन होगा, आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, मेल पे भी ओटीपी आएगा, उससे आप वेरीफाई कर लीजिएगा। पासवर्ड डाल के कंफर्म करना है। एक मेन पॉइंट यहाँ पे ये है कि जो ये प्रपोज टोटल लोन कितना आपको रिक्वायर्ड है, तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ये आपको सेलेक्ट काफ़ी ध्यान से करना है। देखिए आपके पास इसमें सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है safe, SIDBI assistance to facilitate emergency response against corona virus और सेफ प्लस। कोरोना वायरस को देखते हुए SIDBI के थ्रू दो तरह की लोन फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही है, एक सेफ है, एक सेफ प्लस है। दोनों की टर्म्स एंड कंडीशंस अलग हैं, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था। दूसरा है loan up to 50 lakh, third है loan more than 50 lakh but up to 300 lakh, और फोर्थ ऑप्शन है लोन मोर देन 300 लाख। तो आपको अपनी जो भी आपकी कैटेगरी में जिसमें आप फॉल करते हैं वो बड़े ध्यान से आपको सेलेक्ट करनी है। इसको आपको सेलेक्ट करने के बाद जब आप इसको <clears throat> फर्दर आपके पास एक दूसरी विंडो ओपन होगी, उसमें आपसे पूछा जाएगा कि आप आर यू into trading, तो ये आपको इसमें सेलेक्ट करना है यस और नो। जैसा भी आपको ऑप्शन आप उस, उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। सेफ प्लस और सेफ इस product directly related to fighting corona virus such as sanitizers, mask E T C. इसमें फिर दोबारा से फर्दर ऑप्शन यहाँ पे आएगा यस और नो, ये बड़े ध्यान से आपको सेलेक्ट करने हैं। इसके अलावा यहाँ पे इसने पूछा है is product other essential supplies और oblique services such as soap, tissue paper, packaging E T C. तो यहाँ पे भी आपको यस और नो बड़े ध्यान से सेलेक्ट करना है कि आपको किस फैसिलिटी के लिए चाहिए, आपकी एलिजिबिलिटी सी के अकॉर्डिंग बनेगी। यहाँ पे इसने कंप्लीट एक लिंक दिया है, click here to view list of item covered under safe oblique safe plus. तो आप यहाँ पे क्लिक करके वो कौन-कौन से आइटम्स है जो कि इन दोनों कैटेगरी में फॉल करती हैं, यहाँ से आप पूरी डिटेल गेन कर सकते हैं। इसी तरह से आप अगर आप, अ, सेकंड ऑप्शन लेते हैं, सेकंड ऑप्शन तो डायरेक्ट सेलेक्ट होता है क्योंकि इसमें तो किसी तरह की कोई टर्म्स एंड कंडीशन भी नहीं दी गई है। थर्ड में भी सेम है और फोर्थ में भी सेम है। तो अगर आप कोरोना वायरस के लिए ही, कोरोना वायरस के लिए आपका बिजनेस अफेक्ट हुआ है, आप उस कैटेगरी में फॉल करते हैं नहीं, तो आप उसको पहले इस सिलेक्शन के अंदर जाकर सेलेक्ट कीजिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये आप अपनी डिटेल्स में सबमिट कीजिएगा। जैसे आप सबमिट करते हैं, आपको एक यूज़र नेम, यूज़र नेम और आपका जो लॉगिन का यूज़र नेम और पासवर्ड जो आपने यहाँ पे अपना सेटअप किया है वो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपके पास आ जाएगा। फिर आपके पास ऑप्शन आएगा कि आप इसको यहाँ पे अपनी यूज़र नेम में अपनी ईमेल आईडी डालकर और पासवर्ड डालकर आप इसको लॉगिन करेंगे। जैसे ही आप इसमें लॉगिन करेंगे आपके पास कंप्लीट एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। वो फॉर्म उसके अंदर काफ़ी अदर्स जो भी आपकी डिटेल्स है बिजनेसेस की, like K Y C, PAN card, Aadhaar card, passport size photo, bank की डिटेल्स, अदर रिक्वायरमेंट्स, आपका क्या प्लांट की फैसिलिटी है, कितना आपने इन्वेस्टमेंट किया है, आपके पास कितनी लेबर है, वो सारी डिटेल्स इसमें रिक्वायर्ड होंगी और ये रियल टाइम बेस्ड डाटा वहाँ पे सबमिट हो जाएगा। फिर इस, आप इसके अंदर में लॉगिन में जाकर ये भी चेक कर सकते हैं कि ये कहाँ तक प्रोसेस हुआ है, किस लेवल तक आपकी एप्लीकेशन पहुँच गई है और कहाँ तक उसका, कब तक उसका डिसबर्समेंट लोन का आपके अकाउंट में होगा। जो भी आप बैंक अकाउंट देंगे वो बड़े ध्यान से आप दीजिएगा। तो आज की वीडियो में हमने कवर किया है आपको किस जगह पे जाके registration करना है, किस तरह से लॉगिन करना है। आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट तक देखिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर इसके बाद भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ईमेल पे मुझे आप ईमेल कर सकते हैं। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम complete form anal with analysis discuss करेंगे। इसमें अलग-अलग ऑप्शंस दिए गए हैं, हम अलग-अलग ऑप्शंस को किस तरह से अवेल करेंगे, क्या उसमें प्रोसेस रहेगा, वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.